हाँ।
ओ विनय भाई आ गए। हाँ विनय जी।
हाँ भाई विनय विनय भाई बताइए।
हाँ, सर मेरी आवाज़ आ रही है क्लियर?
हाँ हाँ आ रही है।
हाँ रही बताइए।
सर सबसे पहले तो आप सबको गु आप सबको गुड इवनिंग। और सर पता नहीं मैं कैसे ब्लॉक हो गया यहाँ पे।
गुड इवनिंग।
अच्छा।
बैक स्टेज एंटर किए होंगे।
आप बैक स्टेज एंटर कर रहे थे क्या स्ट्रीम खत्म होने के बाद?
हाँ जी।
हम्म तभी ब्लॉक कर
हाँ स्ट्रीम खत्म होने के बाद कहाँ बात करते हैं सर हम लोग।
नहीं सॉरी अभी अभी जब सर ने अच्छा ओके कोई बात नहीं।
हाँ बताइए।
अ, सर वो जो आज आपका टॉपिक था मुझे उस बारे में डिबेट करनी है।
हम्म बताइए क्या डिबेट करनी
हाँ हाँ बताइए।
तो आप आप शुरू करिए जो आपने बोला है वो ब्रह्मा और सरस्वती का आप वो कहाँ से कोट कर रहे हैं? तो फिर मैं अपने रेफरेंस लाता हूँ फिर।
न्यूटन सर।
अच्छा। ये है दस इकसठ पाँच।
ब्रह्मा
10 61 5
ऋग्वेद।
सरस्वती का क्या कह रहे हैं आप?
तो मैं मैं खोल लूँ क्या?
ऋग्वेद हाँ हाँ खोलिए ना ऋग्वेद को।
मत्स्य पुराण वाला कह रहे हैं क्या आप?
हाँ, नहीं, नहीं मैं ऋग्वेद से पहले खोलता हूँ क्योंकि वेद को मैं ज़्यादा इम्पोर्टेंस देता हूँ। तो मैं सर अ, स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ
हम्म।
हाँ, चलिए बता दीजिए कोई
सर।
तो पुराण मतलब पुराण इंपॉर्टेंट नहीं है अपने?
दिक्कत नहीं है।
सर पहले एक बार वेद कर लें फिर उसमें भी आ जाएँगे।
चलिए ऋग्वेद में भी है मैं ही खोल देता हूँ ना यहाँ से रुकिए।
मैं सर मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ प्लीज़।
1061। हाँ, चलिए दिखा दीजिए।
अरे मैं भी तो खोल दे रहा हूँ। हाँ एक ही बात है चलो कर दो। एक मिनट में देख जस्ट मिनट मैं अभी शेयर करता हूँ।
सर मैंने कर दी।
अ, दिख नहीं रहा है सर आपका स्क्रीन।
इनका स्क्रीन अभी आया हाँ।
सर आ गया?
चलिए स्क्रीन पे लाइए क्या? हाँ चलिए। हम्म।
सर इसका ये 5th वाला जो आप बोल रहे हो ये, ये रहा प्रतिष्ठम यशयम वीर कर्मण्य धनु श्रितम नु नरेव अपरोहत यही वाला है ना?
ये आर्य समाजी भाष्य है ये।
पहले दिखाइए ना क्या है ये भाई।
ये आर्य समाजी
अच्छा इसका फर्स्ट पेज दिखा देता
आर्य समाज
भाष्य है।
हूँ मैं। हाँ, ये फर्स्ट पेज ये देखिए, बिल्कुल दिखा रहा हूँ।
ये आर्य समाजी भाष्य है।
ये कहाँ ऋग्वेद
हाँ जी, ये देखिए ऋग्वेद
अरे आर्य मंतव्य लिखा है और दिख रहा है मुझे यार।
में? हाँ आर्य मंतव्य ये आर्य समाजी बात है।
<laughs> कैसे कर रहे हो?
नहीं, नहीं, मैं आपको पहला पेज इसलिए दिखा रहा हूँ आप क्योंकि जनरली ये बोलते हो कि पहला पेज दिखाओ तो मैंने पहले
अरे ये आर्य समाजी बात से है मेरे भैया आर्य समाजी भाषा है।
जी, जी, ठीक है सर।
हम्म।
अ, उस वाले पेज पे वापस जा रहा हूँ मैं। सर ये वाला। सर?
एक मिनट न्यूटन जी आपके पास ऋग्वेद है? मैं मेरा ऋग्वेद सायण भाष्य में ये आर्य समाजी वाला भाष्य खोल दिया ना आपने।
है ना, वो सायण भाष्य है 1061।
मेरे पास है रुको मैं खोल देता हूँ भाई।
आर्य समाजी वाले भाष्य में अलग दूसरी अलग बातें हैं।
तो सर अब ये तो कंटेंशियस इश्यू हो गया।
ज़बरदस्त वाली।
नहीं तो आपको जो पुराना भाष्य लेना
क्या कंटेंशियस इश्यू हो गया?
अब इसमें
पड़ेगा ना ये आर्य समाज का तो बहुत
ये ये नहीं नहीं ये ये हिंदुओं के लिए है भाई कंटेंशियस इशू हमारे लिए नहीं है। ये हिंदुओं ने ऐसा करके रखा है।
आपके यहाँ
चलिए
सर लेकिन
पे
मैं यहाँ से बता
अ,
कौन सा नहीं, आपके यहाँ का भाष्य कौन सा है वही आप लोग अभी तक तय नहीं कर पाए हो एक्चुअली में। आर्य समाजी अपने को मानते हैं, लेकिन जो नॉन आर्य समाजी हिंदू है ना, वो इस भाष्य को मानते ही नहीं है, सायण के भाष्य को मानते हैं।
हाँ सर, उसके पीछे रीजन सर मैं बो- सर मैं सर मैं बोलूं?
ये पता है आपको?
हम्म बोलो ना।
नहीं, वैसे ये बात पता है कि नहीं आपको?
सर वो पता है सर, लेकिन ये कहीं भी कोई गाइडिंग प्रिंसिपल नहीं है। वो सबका अपना अपना मानना है, कोई अल्टीमेटली कोई फाइनल पॉइंट, इनफेलिबल पॉइंट नहीं है कि इस पर डिस्कशन नहीं हो सकता है।
नहीं, वो मानते ही नहीं है वो लोग।
किसने कहा आपको ऐसा?
मैं ये कह रहा हूँ नॉन आर्य समाजी हिंदू जो हैं वो सायण भाष्य को ही मानते हैं, वो दयानंद सरस्वती के भाष्य को मानते ही नहीं है।
अच्छा सर, जो शायन भाष्य है वो भी उन्होंने संस्कृत में करा था, तो जो उसका अनुवाद है।
अच्छा मेरे को एक बात बताओ
किसने कहा आपको यार?
भाई, विनय भाई एक बात बताइए,
कुछ भी बोलते हैं।
बोलिए सर।
ग्रेविटी को मैं हिंदी में डिफाइन करूं, इंग्लिश में डिफाइन करूं,
हम्म, बोलिए।
क्या कुछ बदल जाएगी उसकी प्रॉपर्टी?
आप बिल्कुल बदल जाएगा क्योंकि क्योंकि ग्रेविटी के पीछे जो सर मुझे बोलने दीजिए, ग्रेविटी के पीछे जो प्रिंसिपल है वो सेम रहेगा, लेकिन उसका इंटरप्रिटेशन बदल जाएगा।
प्रॉपर्टी बदल जाएगी ग्रेविटी की?
और ग्रेविटी एक फैक्ट है अपने आप में।
नहीं बदलेगा।
सर ग्रेविटी एक फैक्ट है, ये भाष्य एक फैक्ट नहीं है।
एक मिनट, चलिए एक काम कीजिए, चलिए इंग्लिश में डिफाइन कीजिए और हिंदी में डिफाइन कीजिए अभी ग्रेविटी को, यहीं करके दिखाइए लोगों को।
सर ग्रेविटी को
हम्म
ठीक है sir, gravity is basically an invisible force that pulls objects towards each other. So basically earth's gravity is something which keeps you on the ground and keep you uh, and keeps things falling uh, away.
नहीं नहीं भाई,
Basically यही है sir.
Gravity is the effect of mass caused by the object's mass on space-time fabric, the curvature that the mass makes, that is gravity. ठीक है, अब इसको हिंदी में कहता हूं मैं, स्पेस टाइम के फैब्रिक में कोई ऑब्जेक्ट अपने मास के अनुपात में जो कर्वेचर बनाता है वो ग्रेविटी है।
जी बोलिए। हम्म
मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में कर दिया अभी,
जी।
तो इसका कोई मतलब बदल गया?
नहीं, मैं अब सर मुझे थोड़ा बोलने दीजिए, ये एप्पल और ऑरेंजेस का आपने वो कंपैरिजन करा है, क्योंकि जो ग्रेविटी है वो बेसिक लॉ है, वो वो यूबिक्विटस है, वो हर जगह सेम रहेगा। लेकिन जो ये ऋग्वेद का जो जो पार्ट है
इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं, यही मैं भी आपको बोल रहा हूं कि आपके यहाँ पे वेद का भाष्य कौन सा है यही नहीं आप लोग डिसाइड कर पा रहे हो।
सर, सर उसके पीछे मैं रीजन बता देता हूँ, अगर आप मुझे इजाजत दें।
हम्म हाँ,
सो उसके पीछे रीजन ये है कि हिंदुइज्म बेसिकली एक हीनोथियस्टिक रिलीजन है, इसका कोई फाउंडर नहीं है, कोई वन प्रिंसिपल नहीं है, कोई वन गाइडिंग फोर्स नहीं है। तो ये एक सिंक्रेटिक बिलीफ सिस्टम है जिसमें अलग-अलग चीजें जुड़ती गई और लोग
तो जिसका, अच्छा मैं मैं इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूँ, जिसका जो मन आता है वो मान लेता है, ऐसा है।
सर जो मन नहीं आता उसका बेसिक स्ट्रक्चर सेम रहता है, लेकिन वेरिएशंस होते हैं।
नहीं नहीं, अगर अगर मेरा मन आया तो मैं आर्य समाजी भाष्य को मान लिया, मन आया तो नहीं माना।
सर देखिए, आपका मैं पॉइंट समझ रहा हूँ अ, आप क्या बोलना चाह रहे हैं। सर लेकिन हिंदुइज़्म में तो ये भी नहीं बोला गया है कि आपको रामायण भी माननी है। कहीं लिखा है कि रामायण माननी है? तो जब रामायण ही नहीं माननी है तो उसका भाष्य का क्या लेना-देना?
तो यार ये तो बहुत अजीबोगरीब बात नहीं हो गई क्या?
सर ये अजीबो-गरीबी क्योंकि ये पहली बात तो रिलिजन है ही नहीं हिंदुइज़्म। ये तो एक एपोनिम है फॉर अ
अच्छा रिलीजन नहीं है आजाद, हिंदुइज्म ना क्या है फिर?
हम्म।
सर ये धर्म है और आप नाउन और एडजेक्टिव पे जाओगे, तो नाउन और एडजेक्टिव पे मैं
अच्छा ये धर्म है, तो धर्म और रिलीजन अलग अलग होता है, तो धर्म को इंग्लिश में क्या बोलते हैं?
धर्म के लिए इंग्लिश में कोई वर्ड नहीं है सर, आप बता दो मुझे।
अच्छा धर्म के लिए कोई वर्ड ही नहीं बना है। अच्छा रिलीजन को हिंदी में क्या बोलते हैं?
मुझे नहीं पता।
रिलीजन का कोई हिंदी वर्ड नहीं है?
रिलिजन का मुझे लैटिन सोर्सेस पता है उसके, उसकी जेनेसिस पता है मुझे, लेकिन हिंदी नहीं पता।
नहीं नहीं लैटिन सोर्सेस नहीं, रिलीजन को हिंदी में क्या बोलते हैं, जैसे मैं जानना चाहता हूँ कि भाई।
नहीं मुझ मुझे नहीं पता सर, आप लोग ज़्यादा ज्ञानी हैं मुझसे, मुझे नहीं पता।
अच्छा रिलीजन को हिंदी में तो धर्म ही बोलती पूरी दुनिया, ये तो आप पहली बार बता रहे हो कि रिलीजन के लिए कोई हिंदी वर्ड ही नहीं है और धर्म के लिए कोई इंग्लिश वर्ड नहीं है।
सर पूरी दुनिया के सर ये कहाँ पे? नहीं है।
अच्छा तो आपका मतलब, अच्छा ये बताइए, ये मजहब और आपके धर्म में फिर अंतर क्या है?
जी सर।
मतलब वो भी यही बोल देगा आके।
अ, सर मैं बोलूँ?
हाँ।
सर, जो आप अब्राहमिक रिलिजन्स की बात कर रहे हैं, they are political doctrines, predatory political doctrines of invasion and conquest.
hmm.
और जो धर्म है, सनातन धर्म है, वो यहाँ का सिविलाइज़ेशनल आइडेंटिटी है। सिविलाइज़ेशनल आइडेंटिटी इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि वो टोपोग्राफिकल एक एपोनिम है, जो हिंदूज़ जो आप बोलते हैं अल-बरूनी ने दिया, वो अल-बरूनी ने नहीं दी नहीं दिया था। उसके हज़ार सालों पहले भी ये नेम आता रहा है। तो सर उस बेसिस पे जो यहाँ के रहने वाले लोगों ने जो अलग-अलग बिलीफ सिस्टम्स बनाए, अच्छे या बुरे हों, मैं उसको आप लोग डिस्प्यूट कर सकते हो।
हम्म।
लेकिन जो जो भी बिलीफ सिस्टम यहाँ पे रहने वाले लोगों ने बनाए, उसका एक तरीके से नेम हम एक अ, कलेक्टिव नेम हिंदुइज़्म बोल सकते हैं।
हम्म। तो मतलब कुल मिला के ये एक ऐसा बच्चा है जिसका कोई नाम नहीं है, जिसको जो मन आता है वो बोल देता है।
सर फिर से एप्पल और ऑरेंजेस सर बच्चे की बात ही नहीं हो रही है। यहाँ पे एक जो इतने हज़ारों सालों से चीज़ चली है
नहीं मतलब नाम क्या है, मतलब इस पूरे रिलीजन का फिर नाम क्या है?
सर आप किसी भी तरीके जो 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 हमारे Constitution में लिखा है।
आपके Constitution में तो वही लिखा है ना जो आप मानते हो।
सर मेरे ख्याल से आर्टिकल 25 2 बी में हिंदू का वर्ड का यूज़ हुआ है, तो वही है।
तो क्या नहीं तो क्या आप उसको मानते हो?
हिंदू वर्ड को?
हाँ।
बिल्कुल।
तो Constitution की जो जो मतलब छब्बीस जनवरी 1950 में जब हमारा Constitution लागू हुआ तो उसने पहली बार ये बताया कि आप हिंदू हो, उसके पहले आपको कुछ पता ही नहीं था।
आप जी। सर पता था, लेकिन उसके मिलने के बाद
और आप और सुनिए ना, और आप संविधान से अपने धर्म को डिफेंड कर रहे हो।
सर मैं बोलूँ?
संविधान एक धार्मिक किताब है।
सर मैं बोलूँ अब अगर आप मुझे मौका दें।
हाँ बोलिए ना।
सर देखिए, आपने पूछा कि तुम क्या मानोगे, तुम्हारे हिसाब से क्या मतलब है? तो आज के समय में, आज जब हम 2024 में रह रहे हैं, तो आज के हिसाब से मैं रेफरेंस Constitution को दे रहा हूँ। 1950 के पहले आप मिले होते तो मैं उस समय की परिस्थिति से आपको बताता क्या है, क्या नहीं है।
तो उसके पहले क्या बोलते थे ये जानना चाहता हूँ।
आज के हिसाब से उसके हिसाब से वो हिंदू ही बोलते थे अपने आप को। क्योंकि हिंदू महासभा कब बनी?
वो कैसे पता चला था उनको?
हिंदू हिंदू महासभा 1950 के पहले बनी है इसलिए।
हाँ तो वो कैसे पता चला था उनको?
अब वो आप उनसे पूछिए, मैं तो हूँ नहीं हिंदू महासभा का।
मतलब कोई लापता नाम है अपना, मतलब अपने को पता ही नहीं कहाँ से नाम आ गया, कहाँ से कुछ, मतलब कुछ अपने को पता नहीं है सर।
नहीं। अरे सर बिल अ, बिल्कुल लापता नहीं।
और आप ये वेद वेद और पुराण ये सब उठा के, मेरे ख्याल से पहला तो आपका, आप मिशन बनाइए कि मैं पहले अपने नाम पता करूं भाई इसका ओरिजिन क्या है और हमको हिंदू क्यों कहा गया है,
सर आप नाम के थोड़े एटिमोलॉजी और उसमें जाओगे तो सा मेरे ख्याल से पहला जो उ मेंशनिंग या उल्लेख आता है, वो अराउंड 500 बीसी में आता है।
कहाँ पे आता है।
I think in uh, inscriptions by I think I can not remember vividly but inscriptions by Darius.
तो जो डेरियस है उसने बताया आप लोग को कि आप हिंदू हो।
Sir Darius Darius.
अगर डेरियस नहीं, मतलब एक विदेशी आदमी बता रहा है कि आप हिंदू हो।
नहीं, मैं मैंने Sir small intervention small intervention.
अच्छा, उसने हिंदू बोला है एग्जैक्ट?
सर मैं सर मैं अ, मैं बोल लूँ?
आपने पढ़ा है वो इंस्क्रिप्शन?
सर वो इंस्क्रिप्शन के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है।
उसमें हिंदू तो है ही नहीं।
उसमें सर क्या है लिंग्विस लिंग्विस्टिक प्रोग्रेशन हुआ है इधर से उधर। ग्रीक में आई होता था।
नहीं, उसमें उसमें हिंदू वर्ड नहीं है, हिडूस है, हिडूस, हिडूस, हिडूस।
उसमें सिंधत्व व हिंद सर सर आप मुझे दो अगर 10 सेकंड बोलने दे दें सर प्लीज़।
मैं दिखा सकता हूं यहाँ पे।
सर आप मुझे 10 सेकंड बोलने देंगे?
बोलिए।
सर उसमें लिंग्विस्टिक प्रोग्रेशन हुआ है, जो कई जगह एस साइलेंट हो जाता है, कई जगह एस साइलेंट नहीं होता है, ग्रीक में आई का ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन जो बेसिक रूट है वो सिंधु जो रिवर है, सिंधु रिवर के जी सर।
आप बोल लिए ना, उसमें हिडूस लिखा है, मैं आपको ये कह रहा हूं, आपको मैं दिखा देता हूं।
हाँ सर, होगा सर जी सर।
तो आज से ढाई हजार साल पहले आप हिडूस थे
हाँ सर, होंगे, जो हमारे पूर्वज होंगे।
और 2024 में आप हिंदू हो गए।
सर ये हिडूस जो वर्ड है ये डिफाइन करता है कि ये वैदिक सिस्टम और इसको मानने वाले इस ज्योग्राफी में रहने वाले लोग कौन हैं, वो वो डिफाइन करता है।
उसमें उसमें नहीं नहीं, एक सबसे पहली बात, उसमें वैदिक सिस्टम को मानने वाला लिखा ही नहीं है उसने।
तो उस समय वैदिक सिस्टम वे, वेद तो मैं मानता हूँ उससे पहले आए हैं।
क्या सबूत है?
सर सबूत में आप जाएँगे तो सर उस टाइम पीरियड के सबूत बहुत सी चीज़ों के नहीं मिलते हैं, जैसे बुद्ध जी के भी सबूत नहीं मिलते हैं।
मिलते हैं।
बताइए आप मुझे उनके टेम्पोररी synchronous timing timing synchronous.
चलो नहीं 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 नहीं, एक एक मिनट सुनिए ना, एक मिनट सुनिए, ताकि बात इधर उधर ना हो, क्योंकि मैं मुझे लग रहा है बात इधर उधर ले, जब आप हम ये कंक्लूड करेंगे ना तो मैं बुद्धा के सबूत आपको देके करूंगा। अब आप पहले वेदों के सबूत दीजिए।
Uh, sir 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 1 second ये स्टॉप शेयरिंग कर लूँ कि अभी भी शेयर हो रही है मेरी स्क्रीन?
हाँ हाँ कर लो इसको मैं कर देता हूँ हटो हटा दो।
हाँ, कर लीजिए। हम्म, वेदों के सबूत बता दीजिए, बुद्ध के सबूत हम जब कंक्लूड करते रहेंगे हम दे देंगे।
सर एक मिनट मैं सर मेरा देखिए यहाँ पे डिबेट हो रही है, आपने मुझसे क्वेश्चन पूछा कि वेदास के सपोर्ट दो, ओके? तो मैं आप मेरा
मैंने आपसे शुरू से जा रहा हूं, मैं पहली बॉल से खेलना चालू करूंगा, फिर से रिप्ले ले चलता हूं। मैंने तो ये सब बात ही नहीं करी, मैंने आपसे ये बात करी कि आपके धर्म में, ठीक है, किसी एक बात पे एग्रीमेंट नहीं है कि हम किसकी कमेंट्री को माने।
हाँ।
यहां से हमने बात शुरू की। आपने फिर बोला कि मेरे धर्म का नाम इंग्लिश में कुछ है नहीं और रिलीजन को हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता। फिर मैंने आपसे पूछा हिंदू कहां से आया, तो आपने संविधान पे आप कूद गए। आपने फिर ये कहा, ये बात मैंने फिर आपको कही कि 26 जनवरी 1950 के पहले क्या था, तो वो बोले फिर वो लोग जाने, और फिर आप डेरियस तक गए, तो डेरियस ने तो हिडूस लिखा है, और फिर आपने ये कहा कि डेरियस ने लिखा है कि वेदों को मानने वाले, उसने वेदों का तो नाम ही नहीं लिया है भाई, वो तो अपने अंपायर का बता रहा है कि मेरा साम्राज्य जो है, मेरा एम्पायर जो है वो ये है, और वो हिंदू नहीं हिडूस कह रहा है।
सर मैं बोल
मैं यहां दिखा सकता हूं।
सर मैं सर मैं आंसर दे दूं अब?
हाँ
सर आपने दो बातें अभी अननोइंगली या अनविटिंगली गलत बोल दी हैं। पहला, हमारा डिबेट शुरू हुआ था, आपने बोला था अरे यार तुम्हारा कैसा धर्म है, इसका तो कुछ पता ही नहीं, बाप नहीं, फलाना नहीं, कैसे जानते हो ये नाम है। तो मैंने उस पॉइंट पे बोला कि हिंदू वर्ड हमारा आज का रेफरेंस वर्ड Constitution से मिलता है। उसके बाद बाद में गई। और सेकंड आपने जो गलत बोला कि मैंने ये
आजाद, मैंने एग्जैक्टली यही बात तो करी ना पूरी। <laughs>
नहीं सर, नहीं सर। सर सेकंड पॉइंट मेरा सुनिए।
अच्छा मेरे को एक बात बताइए, सुनिए ना, डेरियस के वक्त आप हिडूस थे, इसको थोड़ा शॉर्ट करते हैं, डेरियस के वक्त आप हिडूस थे, आज आप हिंदू हैं।
अब मैं बोलूं?
हाँ।
सर डेरियस के बाद हिडूस थे, वो हिडूस का मीनिंग क्या है? हिडूस का मीनिंग ये है कि people who are living in Indian subcontinent basically eastwards of river Sind.
hmm. ऐसा भी नहीं लिखा है उसने, उसमें ऐसा भी नहीं लिखा है।
Sir sir उसका, उसका, उसके कॉनोटेशन का उसका मतलब क्या है अंदर, ये तो सर फिर कॉमन सेंस पे आ जाएगा।
उसने ये भी नहीं, इंडियन सब कॉन्टिनेंट लिखा ही नहीं है, वहां तक तो पहुंचा ही नहीं है, वो तो अपने एम्पायर की बात कर रहा है भाई।
सर आप मेरी बात पूरी एक बार कंप्लीट हो जाने दीजिए, फिर आप मैं आपकी सारी बातें सुनूंगा।
आप, मैं आपसे वही जानना चाह रहा हूं, क्या आपने पढ़ा है वही इसके, आपने कहा ना नहीं पढ़ा है।
सर मेरा टॉपिक तो आज ब्रह्मा और सरस्वती पे था, तो मैं तो ये एक्स्ट्रा बात कर रहा हूँ।
नहीं नहीं वो ठीक है, चलो मैं समझ गया कि आप, आप मतलब आप उस पर नहीं वो बात कर पा रहे हो, बस मैं लास्ट पूछ रहा हूं, आपने तो नहीं पढ़ा ना?
सर मुझे इस बारे में पता है कि हिंदू वर्ड की एटिमोलॉजी और जो संस्कृत
नहीं तो जब आपने पढ़ा ही नहीं है तो आप इंडियन सब कॉन्टिनेंट वगैरह आप क्यों ऐसे टॉल क्लेम कर रहे हो भाई, जो आपने पढ़ा ही नहीं है?
नहीं सर, सर एक मिनट सर, सर मैं आपसे आज प्रॉमिस करके जा रहा हूं, मुझे ये पता नहीं था इस पे डिबेट होगी, आप कल मुझसे मिलो, मैं इसी टॉपिक पे अपन डिबेट करेंगे फुल एंड फाइनल।
उसको पढ़ो पहले ना आप।
उसके लिए ना आप साई जर्नी सर के पास जाना, मैं आपको बता रहा हूँ।
मुझे थोड़ा सम सर मैं साइंस जर्नी के पास गया, अब ए- इस पे भी एक बात सुन लीजिए मेरी।
हाँ, और ये वो वो आपको वेद कब है और हिडूस है, हिंदू है और क्या है, वो साई जर्नी सर आपको पूरा समझाएँगे। वो मतलब हमने उनको ही हम रिफर करते हैं, स्पेशलिस्ट सर्जन है वो।
सर 10 सेकंड सर 10 वर्ड्स बोलूं स्पेशली सर्जन के लिए?
हाँ, वो नहीं यार देखो आप एक मिनट सुनिए आप आ, ना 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 ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ना ना ना, आप उनकी ना तारीफ करो, नहीं नहीं सुनो ना, आप उनकी तारीफ आलोचना दोनों मत करो, मैं जानता हूं आप क्या बोलने वाले हो, छोड़ दो आप इस बात को।
सब रिस- सर, सारे रिस्पेक्टेबल। नहीं आप नहीं आपने बोला कि वहां पे जाओ तो मैं वहां गया था। अरे सर आपने बोला कि वहां जाओ, इसलिए मैं
अब आप जो पॉइंट पे आए हो उसी पे न्यूटन सर से फिर बात कर लो। और ये मगर ये स्थापित हो गया भाई, जितने दोस्त हैं सभी देख लीजिए, ये एस्टेब्लिश हो गया है कि इनके धर्म में कोई अता पता नहीं, जिसको जो मानना है वो बात करो। लो Isaac Newton sir.
इसका मुझे आंसर तो दे लीजिए। Sir, Newton sir एक मिनट, मुझे इस बात का आंसर देना जरूरी है। सर ने बहुत ही बड़ी चीज बोली, प्लीज प्लीज थोड़ा सा मुझे आंसर देने का मौका दीजिए।
नहीं, सायण भाष्य और आर्य समाजी भाष्य के बारे में बोल रहा हूं भाई मैं।
सर आपने बोला कि इनके धर्म में किसी को,
आर्य समाजी लोग सायण भाष्य को नहीं मानते, ये फैक्ट है, और नॉन आर्य समाजी लोग दयानंद के भाष्य को नहीं मानते।
सर इसका मुझे एक्सप्लेनेशन तो देने दीजिए। मैं मान गया आपकी बात को, मैं तो खुद ही एग्री कर रहा हूँ।
हाँ बता दीजिए।
इसका एक्सप्लेनेशन ये है क्योंकि जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है वो एक मोनोथिस्टिक अब्राहमिकल रिलीजन से जो थॉट प्रोसेस बनता है उससे है कि तुमको एक ही चीज माननी है, तुम्हारा एक ही गाइडिंग प्रिंसिपल है, एक ही गाइडिंग लाइट है, बाकी सब झूठ है, गलत है, whatever name you want to give them. लेकिन मैं बोल रहा हूं कि Hinduism is a syncretic belief system which has developed and evolved throughout ages, throughout throughout years, इसलिए इसको उससे उस उस
चलिए आपने ये कह दिया ना, अब अब इसको इस पूरे डायलॉग को हम एंड करते हैं। ये यही पॉइंट था दोस्तों जो मैं इनसे इंग्लिश और हिंदी में ग्रेविटी को डिफाइन करने बोल रहा था, और इन्होंने अभी खुद ही कहा कि बिलीफ सिस्टम, एक मिनट विनय भाई, इन्होंने खुद ही कहा कि वो एक बिलीफ सिस्टम है, तो हाँ ये बिलीफ सिस्टम में ऐसा ही होता है।
बिल्कुल सर। सर सर ग्रेविटी
बिलीफ सिस्टम में कोई भी इंटरप्रिटेशन डिस्प्यूटेड होने लगते हैं, एक दूसरे के नहीं मानते। ये क्रिश्चियनिटी में भी है, ये इस्लाम में भी है, वहां पे भी जो हफ्स हैं अलग अलग, उन उसके इंटरप्रिटेशन कई लोग उसको नहीं मानते हैं, ठीक है। और यही चीज क्रिश्चियनिटी में भी है। तब आज कहीं जाके किंग जेम्स वर्जन वो लिखा रहता है के जे वी उसमें, क्योंकि अलग अलग वर्जन्स हैं बाइबल के भी। यही बात है, जो बिलीफ सिस्टम में ऐसा ही होता है।
सर एक तरीके से डॉक्ट्रिन है ये।
आजाद वो अब आप इनका वो शेयर कर लो वेद वाला।
अमित जी ये एक तरह से डॉक्ट्रिन है और मैं आपकी बात से, हाँ सर मैं दिखाऊं फिर से शेयर करूं?
हाँ भाई वेद दिखाओ।
नहीं पर वो आपको Sayan भाष्य दिखाना था, आपके पास आर्य समाजी भाष्य है भाई।
Just a second. Sir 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 लेकिन मैं ये ये कोई बात थोड़ी ना हुई क्योंकि वो वो उस कहीं लिखा तो है नहीं कि वही हमारे फिलोसोफर हैं मेन और उन्होंने तो संस्कृत में करा है, उनके स्टूडेंट्स ने भी बहुत सारे भाष्य करे हैं, उनके भाई ने भी करे हैं, विक्रमाचार्य जिनका नाम
अरे भाई आर्य समाजी, अच्छा ये बताओ बिना भाई, ये दयानंद सरस्वती कौन से सन में पैदा हुए थे, कौन सी सेंचुरी में?
ही अ, उन अ, उन्होंने 19 19th century में डेथ हुई और उनकी डेथ भी मुझे पता है, उनको ज़हर दिया गया था अ अ, इन इन क
मैं उतना ही पूछ रहा हूँ मेरे भाई विनय भाई, ओ विनय भाई, मैं आपसे इतनी डिटेल नहीं पूछ रहा हूँ कि क्या कैसे मरे, मैं ये पूछ रहा हूँ कि वो कौन सी सेंचुरी में थे।
अराउंड 18 अराउंड अराउंड 19th century में थे sir, around 1868 I think he passed away.
nineteenth century, मैं ये कह रहा हूँ नाइनटीन्थ सेंचुरी से पहले वेद एग्जिस्ट करते थे या नहीं
करते थे, बिल्कुल करते थे, 14वीं सेंचुरी के पहले भी करते थे।
करते थे? हाँ तो करते थे तो ज्यादा ऑथेंटिक कौन से माने जाएंगे?
14वीं सेंचुरी
दयानंद सरस्वती का वेद जो भाष्य है वो ज्यादा ऑथेंटिक माना जाएगा या इससे पहले जो एग्जिस्ट करते थे वो ज्यादा ऑथेंटिक माने जाएंगे?
तो ये बात लिखी कहाँ है कि इनकी मानी जाएगी?
और मेरे भाई जो ज्यादा पुराना होगा वही ज्यादा ऑथेंटिक होगा, क्योंकि दयानंद सरस्वती नाइनटीन सेंचुरी में आए, इसके पहले वो थे तभी तो उन्होंने उसका भाष्य किया, अदरवाइज किसका भाष्य करते
ये देखो आजाद यार, मैंने अभी दो, दो सेकंड लगा यार, देखो ये देखो, मैंने अब भी कहीं पे गूगल कर दिया सबसे ज्यादा which commentary is most authentic on Rigveda.
हैं?
ये तो Sayan's Rigveda Samhita is considered to be an exhaustive and influential commentary on Rigveda. यार माना जाता है एक्चुअली में।
Sir can I say something?
Hmm.
Nobody they, uh, it has been mentioned that his words are infallible or the last truth. तो मैं क्यों मानूं इसको?
तो, तो यही बात तो नहीं, तो एग्जैक्टली यही बात आर्य समाजी जो भाष्य उसके बारे में भी कही जा सकती है।
तो ये तो मेरा पहला सेंटेंस है कि ये कंटेंशियस इशू है।
तो तुम्हारा
तो फिर
तो इसका मतलब मीनिंग
है ना भाई वो संभालो।
यार मैं, अच्छा एक काम कर लेते हैं,
जी सर।
एक को पकड़ लेते हैं।
सर उसको पकड़ते हैं जो मैं दिखा रहा था।
चलिए, आर्य समाजी भाष्य एकदम सही है।
अरे पर हमने आपको
इस टॉपिक पे जो मैंने पढ़ा है उस हिसाब से बात करूंगा मैं, क्योंकि आज के टॉपिक पे रहूंगा मैं।
नहीं नहीं, अरे भाई मेरे प्यारे भाई विनय भाई, आर्य समाजी भाष्य के सभी जो भी उनके कमेंट्री हैं वेदों के ऊपर सब सही है।
आप देखो बदल गए।
सर मुझे हाँ, मैं बता रहा हूँ, बिल्कुल बता रहा हूँ। सर मुझे बताइए जो चीज़ मैंने पूरी पढ़ी नहीं उसमें हाँ या ना कैसे बोलूँ?
मैं आपको आर्य समाजी भाष्य और भी दिखा देता हूं ना, जहां पे सांप को गूदा में लेना है।
सर उस वाले पॉइंट पे भी बात कर लेंगे कि वो कैल्शियम की बात हो रही है, ब्लाउंड ब्लाइंड पाउच करा जाता है, पेट का एक हिस्सा होता है सी-ए-सी-यू-एम।
चलो ठीक है, एक मिनट रुको ना उसमें। अच्छा चलो, आर्य समाजी भाष्य में, आर्य समाजी भाष्य में गुरु जो है वो शिष्य को बोल रहा है आ मैं तेरा लिंग को शुद्ध कर देता हूं, लिखा है किसके एक को मानो फिर।
नहीं, उस पे नहीं करूँगा आज सर ये किसका किसका ट्रांसलेशन?
हाँ एक को मानो।
हाँ? सर अच्छा, सर सर आपको अगर ये वाला गेम खेलना है तो मैं बी आर अंबेडकर जी के भी कोट्स दिखाऊँगा।
ये कहां पहुंच गए भाई आप,
उन्हीं के बुक से।
कहाँ
कहां पहुंच गए?
तो सर आप सर आप मुझे
क्या भाई,
मैं आपको बोल रहा हूं आपको सायण मानना है कि आपको दयानंद का मानना है, आप ये बताओ।
सर आप मुझे बाइनरी में नहीं कर सकते।
डॉक्टर अंबेडकर ने वेद के ऊपर कमेंट्री नहीं करी है। आपको सायण मानना है कि आपको दयानंद का मानना है?
सर आप बोल लो। सर आप बोल लो फिर मैं बोलूँगा। आप बोल लीजिए पहले फिर मुझे बोलने का मौका दीजिएगा।
नहीं, कोई एक को बता दो ना, सायण मानेंगे कि आर्य समाजी मानेंगे, बता दो चलो।
अच्छा सर, अमित तिवारी जी मैं आपकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, आप रैशनल आदमी हैं और रैशनल आदमी हमेशा सबके ऊपर सेम पैरामीटर्स लागू करता है। अगर आप बाइनरी बाइनरी पोज़ीशन मुझे दे रहे हो, आप भी क्या बाइनरी पो पोज़ीशन एक्सेप्ट करोगे?
यार मैं तो आपसे सिर्फ ये बोल रहा हूं, कहीं एक को किसी को पकड़ के चलते हैं ना, कंटेंशन को डिलीट करते हैं आपके और मेरे बीच के।
तो सेम सर सर जी, तो सेम लॉजिक आप अपने ऊपर अप्लाई करोगे, आप वेदों को मानोगे कि अम्बे
एक्चुअली में आप क्या कह रहे हो विनय भाई, पता है आप ये कह रहे हो कि जहां मुझे जिसका कमेंट्री सूट करेगा मैं उसको मान लूंगा।
हाँ जी। अच्छा मुझे एक लाइन बोलने दीजिए।
हम्म।
अंबेडकर जी ने मैं आपको प पेज सहित पूरा रेफरेंस बता सकता हूँ। उन्होंने बोला कि प्री मनु
क्या उन्होंने ऋग्वेद, एक मिनट, क्या उन्होंने ऋग्वेद की, यजुर्वेद की के ऊपर कमेंट्री करी है?
तो सर इसका मतलब वो झूठ बोलते थे?
नहीं नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूं क्या उन्होंने कमेंट्री करी है?
उन्होंने उसके बारे में लिखा है।
मैं तो कमेंट्री की बात कर रहा हूं।
तो कमेंट अच्छा उन्होंने लिखा होगा, पढ़ के ही लिखा होगा ना कि अपने मन से लिख दिया होगा?
अरे मैं, मैं आपसे सिर्फ ये पूछ रहा हूं कि मैं, मैं तो कमेंट्री की बात कर रहा हूं यार। आप ये देखो, या तो फिर आप ये एक्सेप्ट करो कि मुझे जो सही लग रहा है मैं उसको मानूंगा।
अरे! अमित सर नहीं, अमित सर अमित सर आपने कमेंट्री की बात करी। अंबेडकर जी ने जो भी लिखा पढ़ने के बाद करा ना, कमेंट्री भी पढ़ने के बाद होती
उन्होंने कमेंट्री नहीं करी है भाई, वो ऑब्जर्वेशन है, वो अलग-अलग चीज, मतलब आप समझ नहीं रहे हो बात को। कमेंट्री का मतलब है ऋग्वेद के जो सूक्त हैं उसको पढ़ के उस पे कमेंट करना कि ये क्या चीज है, अब ये बताया जा रहा है उसके नीचे।
सर मुझे 1 मिनट अ, अनइंटरप्टेड दीजिएगा, आप बोल लीजिए, मैं बहुत ध्यान से सुन रहा हूँ आपकी बात।
हाँ
बोलिए सर।
बोलिए ना, मैं तो आपको बोल रहा हूँ, या तो दयानंद को पकड़ लेते हैं तो सायन, जो सायण है उसको पकड़ लेते हैं।
हाँ। सर सर मैं आप ही की बातों को मैं व आप ही की बात बात से मैं लॉजिक ले रहा हूँ। आपने बोला उन्होंने कमेंट्री करी या नहीं करी। तो सर जो कमेंट्री करता है वो भी पढ़ता है सब कुछ और अंबेडकर जी ने तो पढ़ने के बाद
अरे भाई ऑब्जर्वेशन यार विनय भाई, आपको खुद को पता है आप क्या बोल रहे हो।
सर सर बात सुनिए।
ऑब्जर्वेशन अलग चीज है, कमेंट्री एक एक सूक्त पे जो कमेंट्री की गई है मैं उसकी बात कर रहा हूं, किसका माने ये बस बता दो।
सर मैं तो अ, देखिए सर इसमें सारे सबको पढ़ लो और सबको पढ़ने के बाद जो आपको समझ में आए उसको मानो। मैंने सबको पढ़ा नहीं है। अभी जो मैंने पढ़ा है मैं उसकी बात मानूँगा सर।
अच्छा तो देखो भाई 1000 लोग देख रहे हैं, एग्जैक्टली यही बात इन्होंने कर दी, सबको पढ़ लो, आपको जो सूट करता है नैरेटिव में उसको मान लो।
सर नैरेटिव वर्ड यूज़ ही नहीं करा। आपने आप आपने बताओ आप बताओ मैंने क्या गलत बोला है? सबको नहीं पढ़ना चाहिए?
अच्छा एक बात बताओ, अच्छा आप ये कह रहे हो कि दयानंद की ब्रह्मा सरस्वती वाली बात को मान लो कि वो सही लिखा है उन्होंने, लेकिन अगर वो गुदा में सांप डालने वाली बात है तो वो गलत लिखा है, आप ये कह रहे हो ना?
क्या आपको
मैं दर्शकों के लिए सिंप्लीफाई कर रहा हूं।
चलिए मैं इसको च चलिए मैं भी दर्शकों के लिए सिंप्लीफाई कर देता हूँ। सर आपको पता है यजुर्वेद 2 पार्ट्स आपको तो सब पता होगा, ये कृष्ण और शुक्ल पार्ट में है यजुर्वेद।
अरे मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूं, क्या आप ऐसे ही बोल रहे हो ना कि ब्रह्मा सरस्वती के बारे में दयानंद ने जो लिखा है वो सही मानो, लेकिन गूदा में सांप डालना है उसको गलत मानो, आप यही कह रहे हो ना?
नहीं, मैं ऐसा नहीं बोल नहीं, मैंने ऐसा बोला ही नहीं है। मैंने नैरेटिव वर्ड यूज़ ही नहीं करा है।
मैं अभी अभी भी देखो, मैंने इस जो अभी एकदम सिंपल क्वेश्चन पूछा, इसमें नैरेटिव वर्ड नहीं यूज किया। मैं आपसे दो ही एकदम पूछ रहा हूं, दो मेरे पास चीज है, ब्रह्मा सरस्वती दयानंद का मान लो, लेकिन गूदा वाला सांप वाला दयानंद का मत मानो, आप ये कह रहे हो?
नहीं, मैं ये बोल रहा हूँ जो आपको लॉजिकल लगे, जो आपकी तार्किक शक्ति के साथ अ, फिट बैठे उसको मानो।
अच्छा, तो एक मिनट सुनिए ना, लॉजिकल लग रहा है, इसका जज कौन है?
तो
आप हो ना?
इसका जज जो मैं बता रहा हूँ, जैसे आपने बोला वो साँप और अंडा, साँप घुसाए अरे मुझे बोलने दो सर, आप मुझे थोड़ा तो बोलने दो।
नहीं नहीं, एक मिनट सुनो ना विनय भाई, एक मिनट सुनो विनय भाई, प्यारे भाई, एक मिनट।
अरे मेरे प्यारे गुरुजी मुझे बोलने दो थोड़ा।
नहीं, आप बहुत दूर चले जाते हो ना, नहीं आप दूर चले जाते हो प्यारे भाई। इसका जज कौन रहेगा कि लॉजिकल है, जो पढ़ रहा है वही रहेगा ना?
Sir sir can sir can you give me time to respond whatever you are saying?
हम्म हम्म बोलिए।
सर देखिए, मैंने मेरा पहला स्टेटमेंट था, मैं वो चीज़ मानूँगा जो मुझे लॉजिकल तर्कसंगत लगेगी। अब मैं इसी को थोड़ा एक्सपेंड करता हूँ। आप लोग हम मैं
एग्जैक्टली, बस बस एक मिनट, बस बस प्यारे भाई, मैं सम, मैं यही बोल रहा था।
सर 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 प्लीज़ बोलने दीजिए।
तो इसमें इसमें एक मिनट सुनो ना, इसमें जज मतलब आप हो,
जज मैं नहीं हूँ, जज
आपको जो लॉजिकल लगा उसको माने, यही बोल रहे हो ना?
सर लॉजिकल का मतलब क्या हुआ?
तार्किक भाई, जो तर्क में आपके सही बैठा वो आप, आपके जो तर्क में सही बैठा आप उसको माने, यही बोल रहे हो ना?
सर एग्ज़ा एक मैं एग्ज़ाम्पल से सही कर दूँगा बात।
यार आप इतनी सरल बात का जवाब नहीं दे पा रहे हो यार,
सर आपका सर मैं सरल बात का इसलिए जवाब नहीं देना चाहता हूँ क्योंकि आपके आपके जो
मतलब क्योंकि नहीं, क्योंकि एग्जैक्टली आप जानते हो कि जैसे ही आप ये बोलोगे तो मैं बोलूंगा बस यही वाली बात है कि मुझे जो सही लग रहा है मैंने उसको माना,
सर स प्लीज़ मुझे 20 सेकंड दे दीजिए आप।
यही तो आप बोल रहे हो ना, आपको जो सही लगा वही माने ना।
सर आपसे डिस्कशन में बहुत मज़ा आ रहा है, बस मुझे 20 सेकंड दे दो आप सर प्लीज़, विनती है आपसे।
चलो दिया।
सर मैं लॉजिकल इस तरीके से एक्सपेंड करूँगा जैसे आपका एक फ़ेवरेट वो चीज़ है हनुमान जी और उनका सूर्य खाने वाली बात। ठीक है? अब जो लॉजिकल व्यक्ति होगा वो सोचेगा ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। लेकिन आप इस चीज़ पे बिल्कुल ही एक तरीके से बिल्कुल ही अ, फेरोशियसली आप उस पे तत्पर रहते हो कि इसको प्रूव कर दो उन्होंने खाया। लेकिन वहाँ पे कहीं नहीं लिखा है उन्होंने खाया। जो परम सहि संहिता है, जो भी है, जो मैग्नम ओपस है इनकी पूरी कंपेंडियम, उसमें ये लिखा है कि वो बचपन में थे, उन्होंने फल स्वरूप सूरज को देखा, उनका मन हुआ तो वो जंप करे, ऐसा कुछ लिखा है।
देख रहे हो दोस्तों कहाँ जा रहे हैं, मैंने एकदम एकदम सिंपल बात पूछी कि आपको जो सही लगा वही माने ना।
तो
अभी देखिए कहाँ जा रहे हैं आप, अब बोलिए फिर आगे।
नहीं, नहीं अब मैं नहीं, नहीं सर सर आप 1 मिनट 1 मिनट। अगर कोई व्यक्ति अ, स उसको खा सकता है सूरज को ये लॉजिकल बात है?
फिर से सवाल है, आपको जो सही लगा आप वही माने ना।
बताइए, आप बताइए। मुझे जो लॉजिकल लगा कोई सूरज को नहीं खा सकता, आप समझिए तो मेरी बात को नहीं समझ रहे हो आप।
चलो आपको जो लॉजिकल लगा उसी को मान लिए ना।
हाँ, उसको जो जो लॉजिकल है चीज़ उसको माना।
यही तो इतनी देर से मैं आपके मुँह से निकलवा रहा हूँ यार कि आपको जो ठीक लगता है आप उसको मान लेते हो, इसको बोलते हैं सिलेक्टिव होना।
सर सर अच्छा, no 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 sir, cherry picking उस पे मैं आ आऊँगा नहीं। एक चीज़ बताइए, सूरज को निगलना या नहीं निगला जा सकता है, किसको लॉजिकल लगेगा? आप बताइए, आपको लगेगा?
अरे भाई अभी हम फिर से कहाँ चले गए आजाद, ये पूरी ताकत लगा रहे हैं, तेरे को पता है आजाद कि ये कैसे भी करके
लॉजिकल लगेगा? अमित सर अमित सर आप
पूरी ताकत भाई।
ना उससे निकले, पूरा ताकत, पता है पूंछ इतनी जोर से पकड़ा हूं मैं भाई।
सर सर, अमित सर, आप गेम ऑफ सो
फिर से सवाल पे आता हूं, क्या हम किसी एक जो कमेंट्री है उसको लेके बात करें, सायण को लेके करें तो पूरा सायण पे करें, दयानंद को लेके करें तो पूरा दयानंद पे करें, आप बताओ ये दोनों में से किसका करें?
स सर मैं आता हूँ। सर आप गेम ऑफ सोफिस्ट्री खेल रहे हो मुझसे, गेम ऑफ वर्ड्स।
कहां चले गए देख आजाद, देखो एकदम सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, देखो सब आपके सामने में चल रहा है ना, एकदम सिंपल भाई, किसकी कमेंट्री पे बात करें? मुझे छोड़ दो भाई, मैं सेकेंडरी हूं, मैं क्या कर रहा हूं भूल जाओ
चलो, मैं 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 इस बात का मैं इस बात का आंसर मैं इस बात का आंसर दूँ नहीं, नहीं भूल सकते आप मेरे साथ सेम पैनल सेम डिबेट में हो, भूला नहीं जा सकता है आपको, आप सेम सेम जगह रहोगे।
भाई। देखो यार हम किसकी कमेंट्री पे बात करें, दयानंद पे करें, सायण पे करें, किसी एक को चूज कर लो ताकि बात आगे बढ़ जाए।
भाई ये वाला इनको
सर आप मुझे बाइनरी पे मत डालो, क्योंकि आपको भी बाइनरी में आना पड़ेगा।
तो भाई क्या यार आप क्या इंसान हो।
यार आजाद ये तो मतलब गजब, मतलब यार आप सारे लोगों के सामने में आपको एक हजार लोग देख रहे हैं भाई, ऐसे में हिंदू धर्म कैसे बचेगा भाई?
सर 1000 लोग मेरे भाई हैं, वो मुझे गाली भी देंगे और दिया है उन्होंने पहले, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है।
अरे गाली कोई देता नहीं यार यहाँ पे सबसे पहली बात, लेकिन देखो कोई एक जगह मतलब ये क्या बोल रहे हैं आजाद पता है, मैं ब्रॉड गेज पे भी अपना इंजन को दौड़ाऊंगा और जो मीटर गेज है उस पे भी इंजन को दौड़ाऊंगा, मैं तो दोनों पे इंजन दौड़ाऊंगा अपना।
अरे सर आप चैट पे देखो, चैट में देखो। सर एक काम करते हैं
वही यार।
ऐसे थोड़ी ना होता है भाई, पटरी छोटी बड़ी हो जाएगी, किसी एक पटरी को पकड़ते हैं उस पे अपना इंजन दौड़ाते हैं।
जो ये प्रेज़ेंट सर एक तो सर तो तो सर इस तरीके से सेम अ, पैरामीटर्स आप पे भी अप्लाई होने चाहिए ना। आप तो या तो अंबेडकर को मान लो या तो बाकी हिंदू हिंदू लिटरेचर में चीज़ें लिखी हैं उनको मानो।
कैसे? डॉक्टर अंबेडकर ने अगर वेद पे कमेंट्री की होती तो मैं बात करता ना उनपे। क्या हमने आज तक कोई स्ट्रीम करी है जिसमें डॉक्टर अंबेडकर ने वेद पे कमेंट्री करी है, उसको लेके हम बात करें, क्या करी है हमने?
उनने मैं बता रहा हूँ ना आपको, आपके शायद ध्यान से उतर गया हो, मुझे पता है उन्होंने क्या लिखा है वेद के बारे में, मैं बता रहा हूँ।
अरे वेद, एक मिनट, वेद पे कमेंट्री करी है क्या डॉक्टर अंबेडकर ने?
क हाँ, उसके बारे में लिखा है, वो कमेंट्री तो होता है।
नहीं नहीं, कमेंट्री करी है क्या?
हिंदी आप देखो। हाँ, उन्होंने पढ़ने उन्होंने पढ़ा है वेद, ये बोल रहा हूँ मैं।
कमेंट्री, कमेंट्री, <laughs> यही तो इनको कमेंट्री भी नहीं पता।
भैया
भाष्य करा है, हिंदी में पूछ लेता हूँ, भाष्य करा है उन्होंने?
सर मुझे हाँ सर मुझे हिं sir I don't know Eng मुझे इंग्लिश नहीं आती है, हाँ, मुझे कमेंट्री भाष्य बोलो। हाँ, हाँ।
नहीं नहीं, क्या, हाँ तो क्या उन्होंने भाष्य करा है?
<chuckles> Uh, but he has read Vedas. That's the point, that's the moot point.
नहीं नहीं, अरे भाई उन्होंने भाष्य किया है क्या जिसपे कुछ बात कर सकते हैं?
उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू है वेद के ऊपर, उसपे बात करी जा सकती है।
भाष्य पूछ रहा हूं, पॉइंट ऑफ व्यू हर आदमी का होता है। भाष्य आप समझते हो क्या है?
ट्रांसलेशन।
ट्रांसलेशन भाष्य नहीं है, वो अनुवाद है।
Translation plus translation plus uh uh, giving his foresight, giving his insight.
हर हर एक हिंदी वर्ड का इंग्लिश वर्ड होता है भाई, आपके धर्म के जैसा नहीं है। ट्रांसलेशन अनुवाद होता है। भाष्य करना मतलब कमेंट्री करना।
मतलब उनने अपनी इनसाइट दी है।
मैंने उसको पढ़ा, मैंने उस श्लोक को पढ़ा, उस श्लोक से मुझे जो समझ में आया, मैंने हर एक मंडल के जो सूक्त हैं उस पे पढ़ के मैंने उस पे लिखा, ये भाष्य कमेंट्री है।
सर
ये आपका हिंदू
सर चलिए ये
चलो अब ऋग्वेद वाला दिखा दूं इन्हें।
धर्म का अंग्रेजी नाम नहीं है, इसका अंग्रेजी नाम है, इसको कमेंट्री कहते हैं, अनुवाद को ट्रांसलेशन कहते हैं।
सर चलिए सर ये आर्गुमेंट सर ये सर ये ये आर्गुमेंट सर्क्यूटियस बन रहे हैं।
अब भाई ऋग्वेद वाला देखोगे?
तो चलो फॉर एग्ज़ाम्पल सर 1 मिनट, 1 सर 1
ऋग्वेद वाला दिखा दूं? अच्छा
दिखा दो भाई इनको।
मिनट।
भाई ऋग्वेद वाला देखोगे क्या? देखोगे ऋग्वेद वाला?
सर 1 मिनट, 1 मिनट।
चलिए ऋग्वेद वाला दिखा दो।
हाँ, मैं देखूँगा 1 minute, just a second just a second.
अरे रुको रुको ना, नहीं नहीं अब बात की
Sir अपने
चलो चलो विनय भाई और भी लोग हैं, अपन आगे बढ़ते हैं, आप इनको दिखाओ आजाद।
यार डर। हाँ चलिए फिर, क्योंकि चलो मैं ये दिखा देता हूँ, वरना ये कहेंगे भाई दिखाया नहीं।
चलिए दिखाइए। मैं अपने रेफरेंस से डिनाई करूँगा इसको।
तो देखिए ये ऋग्वेद है, आपको दिख रहा होगा। क्या करोगे?
जी सर। मैं अपने रेफरेंस से डिनाई करूँगा इसको।
पहले से बोल।
नहीं नहीं आजाद, आजाद आप अपना दिखाओ, ये इनका, इनका जो डिस्प्यूट है ये लोग जाने ना अपने रिलीजन का, हमारा काम है दिखाना, हम, हम जो सायण का कमेंट्री वो
अरे भाई ये ऋग्वेद, चलो भाई ये देखो, हाँ देखिए,
बिल्कुल आप आप सही हो तिवारी जी, आप बिल्कुल सही बोल
दिखा रहे हैं।
देखिए, हाँ इनको म्यूट करिए भाई। देखिए ऋग्वेद में दिखा रहा हूँ, ये ऋग्वेद आप देख सकते हैं, और ये डॉक्टर गंगा सहाय शर्मा द्वारा ये <clears throat> इसका भाष्य किया गया है। तो ये एम ए हिंदी पीएचडी व्याकरण, ठीक है, संस्कृत साहित्य प्रकाशन से ये है, और मैं इसका पूरा दिखा दिया हूँ। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ। तो देखिए ऋग्वेद का मंडल दस सूक्त इकसठ का पांचवा मंत्र से मैं पढ़ता हूँ। तो देखिए ये पांचवा मंत्र है प्रतिष्ठ यस, तो ये मैं हिंदी अनुवाद इसका पढ़ता हूँ। यहाँ कहते हैं प्रजापति का पुत्र उत्पन्न करने में समर्थ वीर सर्वोत्तम है। प्रजापति ने, प्रजापति ब्रह्मा को कहा जाता है, अपने उस मानव हितकारी वीर्य का त्याग किया जिसे उन्होंने अपनी सुंदर ऊषा के शरीर में सिंचित किया था। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट सिक्स श्लोक में देखिए, जिस समय पिता ने अपनी युवती कन्या के साथ यथेच्छ कर्म किया, यानी अपनी युवती कन्या अपनी लड़की के साथ, उस समय उनके संभोग कर्म के समीप ही थोड़ा वीर्य गिरा।
यथेक्ष का मतलब है जैसी मर्जी वैसा आजाद ना।
बिल्कुल बिल्कुल, परस्पर अभिगमन करते हुए उन दोनों ने वह वीर यज्ञ के ऊंचे स्थान पर योनि में छोड़ा था। सातवें मंत्र में आया है, जिस समय पिता ने अपनी पुत्री के साथ संभोग किया उस समय धरती से मिलकर वीर त्याग किया। शोभन कर्म वाले देवों ने उस वीर से व्रत रक्षक देव बास, वास्तोस्पति का उत्पादन किया। तो भाई ये देख लीजिए, ठीक है, क्लियरली ये पुराने भाषा में क्लियर मेंशन है भाई, ठीक है। आप पांच
Sir my
अब इनको भी
से
chance
दिखा लेने देते हैं यार, ताकि जस्टिफाइड
तक तो
Sir I
लगे।
हाँ बताइए,
अब आप अपना दिखा दो भाई, और जितने दोस्त हैं देख लीजिए कि कैसे करेक्शन किया जाता है इनके रिलीजन में। विनय भाई आप
और
sir sir now
अपना दिखा दीजिए, आप, आप
आप देख लीजिए। हाँ हाँ आप अपना
sir my turn to
दिखा दीजिए अपना।
दिखा तो करेक्शन भी हाँ चलो देखो, चलो शेयर करो, हाँ चलो।
Ji sir, thank you thank you. आपने मुझे सर ओके।
ये भाई ऐसे बदल रहे हैं, इसलिए तो ये संस्कृत को दिखाते हैं क्योंकि लोगों को लगता है कि संस्कृत ज़्यादा लोग
चलिए इनको हाँ,
सर
पढ़ नहीं रहे ना।
ये दिखा देंगे ना आज़ाद, ये यहीं से ही देखो दिख रहा है क्या?
हाँ दिखा हाँ दिखा।
हाँ, अब आप अब आप पढ़ लीजिए विनय भाई, आप पढ़ लीजिए।
हाँ दस इकसठ पाँच में दस इकसठ पाँच हाँ पांचवा पढ़ो।
इसका फर्स्ट पेज दिखाऊं क्या आपको? प्रतिष्ठ यश वीर कम कमृषण दनु धनुष्ठितम नु नर्यो अपरोहत पुनस्तदा वृहति यत कन्या दहितुरा अनुभूत मनरवा। इसका मीनिंग है उनने जी?
दुहितरा। हम्म दुहितरा है दुहितरा।
Sir thank you for correction. हाँ sir, thank you for the correction दहितुरा।
hmm
तो सर इसका जो मीनिंग है, अनुवाद करा है उन्हें, गत मंत्र के अनुसार जो व्यक्ति शरीर व मन को अधिक से अधिक स्वस्थ बनाता है वो राष्ट्रपति होने के योग्य होता है।
हम्म हम्म हम्म
राष्ट्रपति मे बी किंग और the head of the head of that place. इसका पहला कार्य विधान का निर्माण होता है।
हम्म
यश यश जिस राष्ट्रपति का वीर कर्मम विधान निर्माण रूप वीरता का काम प्रतिष्ठ प्रसिद्ध होता है, यह कार्य वस्तुतः सबसे अधिक आवश्यक व कठिन होता है। यह विधान अनुष्ठितम क्रिया में अनुदित हुआ हुआ इशड़त टू इंपेल और प्रमोट, मतलब किसी चीज को फैसिलिटेट करना, राष्ट्र को उन्नत करने वाला होता है, लोगों को उन्नति के पथ पे आगे ले चलता है।
हम्म
नू मतलब अब विधान के बने जाने पे नर या लोक लोकहित करता राष्ट्रपति अपोहत मतलब सारी समियों को दूर करने वाला विधान के अनुसार राष्ट्र का संचालन करता हुआ ये लोक जीवन को सुखी बनाने का प्रयत्न करता है।
हम्म हम्म
राष्ट्र में सुख व समृद्धि को बढ़ाने का उद्देश्य होता है। इस विद्वान के अनुसार राष्ट्र संचालन के लिए अनर्वा लोगों को हिंसित ना करने वाला राष्ट्रपति अपनी शक्ति को सभा सभा व समिति में स्थापित करता है।
भाई इतना तो मंत्र में होते ही नहीं था भाई, ये तो पूरा पैराग्राफ लिख दी।
इतना तो है ही नहीं ज मगर गज़ब कर दिए भाई।
<laughs> दो दो लाइन का पूरा भावार्थ पढ़ो भाई।
उसका भावार्थ पढ़ लो यार आप।
और राष्ट्रपति शब्द कहाँ भाई, राष्ट्रपति शब्द कहाँ आया इसमें, जरा ये भी बताना।
चलिए भावार्थ में आते हैं।
संस्कृत हमको भी आती भाई, टेंथ तक हम भी पढ़े हैं ना।
यार राष्ट्रपति से
आज़ाद एक काम करते हैं ना, इनको पढ़ लेने दो ताकि ये लोगों को क्लियर हो जाए।
हाँ चलो पढ़ लें।
देखिए अ, 1100 लोग देख रहे हैं, देख लो भाई दोस्तों की कैसे अपनी जो गंदगी उसको छुपाया जाता है।
हाँ। हाँ।
पढ़िए भाई, राष्ट्रपति बना दीजिए
हम्म।
हाँ जी।
प्रजापति को आप।
सर सर जो आपने अभी बात बोली इसका भी मैं जवाब दे सकता हूँ, लेकिन फिर शायद मुझे आप किक आउट करते, इसलिए मैं बोलूँगा नहीं।
विनय भाई आप प्लीज़ पढ़ लीजिए उसको।
ठीक है सर। राष्ट्रपति नर व अनर्वा होना चाहिए या विधान का निर्माण करके सभा व समिति द्वारा राष्ट्र का संचालन करता है। सभा को राष्ट्रपति की शक्ति प्राप्त हो जाती है। निश्चित अवधि के पूर्ण होने पर राष्ट्रपति सभा से शक्ति को वापस लेकर नए चुनाव के लिए सभा भंग कर देता है। और इसके नेक्स्ट वाले में भी सर इससे
भाई चुनाव
मतलब यार ये वो ब्रह्मा जी अपनी बेटी ऊपर चढ़ गए हैं और ये चुनाव पे पहुँच गए हैं ये लोग।
चुनाव करवा दिए भाई, भाई चुनाव।
सर सर
अच्छा यार अ, विनय भाई ये बताओ विनय
छठवा पढ़िए, छठवा भाई। हम्म।
सर एक मिनट, सर एक मिनट।
भाई ये बताओ ब्रह्मा के बाप का नाम क्या है?
सर एक मिनट, सर मैं इस चीज को ये मनुस्मृति जो आपकी फेवरेट है उससे भी
वो समझ गया विनय भाई, चलिए ठीक है। अ, सुनिए ना, एक बात बताइए, ब्रह्मा के बाप का नाम क्या है?
हम्म। तो मुझे मनुस्मृति में आने दीजिए इस पॉइंट को लेकर पहले फाइनल।
नहीं नहीं विनय भाई प्लीज ये बता दीजिए, ब्रह्मा का कोई बाप है कि नहीं है?
सर इससे लेना क्या है, मतलब इससे फर्क क्या पड़ेगा?
मैं कुछ जानबूझ के पूछ रहा हूं ना भाई, कुछ उद्देश्य है मेरा, इसलिए मैं पूछ रहा हूं आपसे।
सर आ, आ, मेरे ख्याल से he was created by someone who was half Shiva and half Vishnu maybe. मुझे नाम नहीं आता।
मतलब मतलब दो बाप हैं।
नहीं, half Shiva, it was one entity but he consisted of two parts.
चलो, मतलब उसका बाप ट्रांसजेंडर है।
मुझे बोल लो, मुझे ट्रांसजेंडर से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको अगर होगी।
नहीं नहीं नहीं, मैंने कहाँ बोला, मैं तो आपको ये बोल रहा हूँ उसका बाप ट्रांसजेंडर है आपके हिसाब से।
तो, तो होगा अगर आपको आप उसको वैसे डिफाइन करना चाहते हो या आपका आपका
मैं आपसे ये इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि आप ही हो जो कुछ दिन पहले नीचे लाइव चैट में लिख रहे थे, अमित तिवारी अगर तू एक बाप की औलाद है तो मुझसे डिबेट कर। ऐसे आदमी के लिए डिबेट कर रहे हो जिसके बाप का पता नहीं है।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि आपने आप मुझे आंसर देने दो तो मैं बोलूं।
आपने ये लिखा था लाइव चैट में?
सर क्योंकि मुझे माँ बहन और चूतिया वूतिया ये सब बोला गया था, तो उसके रिप्लाई में तो मैं बोलूंगा सर। इक्वल पोस्ट
आपको मां बहन की गाली मैंने दिया था?
यहाँ पे लोगों ने दी थी और मुझे किक आउट करा गया था, जबकि मैंने माँ बहन पे कभी नहीं जाता हूँ।
एक मिनट, एक मिनट, सुनो सुनो, आप वहां पे लाइव चैट में मुझे ये लिख रहे थे ना, मैं जैसे ही आप लिख रहे थे कि अगर एक बाप की औलाद है तो मुझसे डिबेट कर, वो किसके लिए?
सर, मैं अपोलोजी मैं आपसे
जो, जो आदमी जिसके बाप का पता नहीं है और जो अपनी लड़की के ऊपर चढ़ गया है उसको बचाने के लिए आप मुझे ये बात कह रहे थे।
अब मैं आप मैं मैं बोलूं सर, उन वर्ड्स के लिए मैं आपसे माफी मांगता हूं। कभी भी किसी को ऐसे वर्ड्स यूज करना चाहिए, चाहे सामने वाला कितना प्रवोक कर ले। मेरी गलती में प्रवोक
और मैं आपसे एक मिनट सुनो ना, ये बात को मैं तब से जानता हूं जब से आप ऊपर आए, मैंने आपकी आवाज सुना, पहचान गया मैं।
सर तो इसमें बुरी बात नहीं है।
मगर मैंने पूरी क्षमता से पूरे समय आपसे बात किया, कम से कम आधा पौन घंटा मैंने बात किया।
आज तो मैंने कोई मैंने भी आपको पूरी रिस्पेक्ट दी है सर, क्योंकि वो बात मैंने चैट पे तब कही थी जब मेरी माँ बहन को गाली दी गई।
नहीं, आप नीचे नहीं दे रहे थे ना, इसलिए आपको याद दिला रहा हूं, ठीक है?
सर कोई बात नहीं सर, मैं तो।
तो भाई सुनो।